वेलकम टू कॉम्पूटर ग्यान यूटूब चैनल आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि क्या सब्दों का पहला अक्छर से साइलेंट होता है तो इस पे आज हम कुछ ऐसे वर्ड देखेंगे जिसमें आप पता चलोगे कि कौन-कौन से वर्ड साइलेंट होते हैं और कहां स साइलेंट होते हैं तो आप इस वीडियो को देखते हैं आपके बहुत सदा काम आने वाला है क्योंकि आप बहुत बार ऐसे वर्ड देखते हैं जिसे आप पढ़ने में मिश्टेक कर देते हैं अगर आपको उस वर्ड के बारे में साइलेंट के बारे में नहीं पता होता है तो आप उसको पढ़ते हैं, जिससे आप गलतिया कर पढ़ते हैं, तो आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे words देखने वाले हैं, तो वीडियो देखते रहे हैं, तो जैसे कि आपको यहां इस टाटे में कुछ words में दिखा रहा हूं, आप उसमें देखेंगे कि silent word क्या होता है, जैसे net, psychology, honor, right, hour, knowledge, pneumonia, तो ऐसे words होते हैं, जिसमें silence word आपको यहां दिख रहे हैंगे, जैसे net में आपको g silent है, psychology में p, और honor में आपको h, right में w, तो इसी परकार आपको देखो, पहला word जो है सब silence दिख रहा है, तो ऐसे words आप यहां देख सकते हो, सब के meaning आपको बाद जुमें दिख रहे हैंगे, आप वहां से देख सकते हैं, फिर आपने देखा कि सभी word का जो पहला अकसर, जो पहला लेटर होता हो silent है, अभी हम आपको कुछ ऐसे word दिखाते हैं, और उसको आप अपने मन में प्रोनाउंस के, उसका उचारर करो, तो सहले में आपको डेखो डबलू सायलेंट है, दूसरे में के सायलेंट है, तीसरे में आपको के और टी दोनो सायलेट है, इसे आपको के ऊपने नेसले है, और इसको बीद को बाद एखो हम की आपको इस जाद reference कर देख हो होते हैंं, आफ आप यहां समझht गये होंगे, अब हम आगे देखें, जैसे कई बार आपने देखा होगा, जी एच भी silent होता है। उसका उचारू नहीं होता है जैसे आप यहाँ High ऑड South ऑ और Right पढ़ते हैं तो इसमें आपको देखो Gee एच सब का तो जोजदो इसमें हम कुछ word यहां आपको दिखाएंगे आप वे हमारे साथ उचरन करें जैसे side, fight, might, flight, tight, light, night, delight, go, bright, tight, night, through, slight, aside तो ऐसे words हैं जो आपको यहां देखने को मिल रहते हैं इसमें देखो common word है जो silent है जी, एच, जी, एच, जी, एच और आपको इसमें एक night में दिखा होगा कि आपको देखो k और जी, एच, तीन हुआ, इसमें तीन sentence से silent है एक k और जी, एच, तो आई हब आप आप रहां तक समझ गए होनी हम आगे देखते हैं फिर तो friends, screen पे आपको कुछ word दिख रहे हैं जिसे आपको उसका उचारण करना अपने मन में या आप अपने हिसाब से उसका उचारण कर सकते हो तो इस परकार से आप इनका यूज़ कर सकते हैं अब भी हम आगे आपको दिखात कुछ word ऐसे देते हैं जिसे आपको अपने से उस word को लिखना है पढ़ना है उसे याद करना तो जिससे आपको वह बहुत सा मतलब आपको काम आएगा तो हाँ उस वीडियो को आप देखें म दोस्तों एग्जूकेशन विजनेस एंड कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना होगा तो आप यहां से जैसे सब्सक्राइब पे क्लिक करोगे तो आपका गंटी का ओप्शन आता तो आप इस गंटी पे क्लिक करोगे तो आपको ओल का ओप्शन मिलता है और नन एंड प्रसुन राइज तो आपको सिव और पे सेलेक्ट करना है जिससे हमारा फ्यूचर में आने वाले वीडियो का नोटिक्रेकरशन आपको मिल जाएगा फिर आप जो भी वीडियो देखते हैं वह आपका कैसा लगा उस इसाफ है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हों